हेलो दोस्तों मैं होव इशाल और आप देख रहे हैं मेरा चैनल लाइफ is फिल्मी दोस्तों आप अक्सर मुझे बोलते हैं पुरानी डरावनी फिल्मों की लोकेशन बताने के लिए तो आज हम जानेंगे सामरी फिल्म की शूटिंग लोकेशन के बारे में इस film में रामसेज ने मुंबई के साथ साथ चेन्ने में भी शूटिंग की है जो रामसेज के लिए थोड़ा अन्यूजल है फिल्म के शुरू में इस गाने की शूटिंग बाबुलनात मंदिर में हुई थी जो मुंबई में Hanging Garden के पास मालवार हिल पर है सामरी की हवेली के ये बहर के शौट्स चेन्ने के वाहनी स्टूडियो में शूट हुए थे हवेली के अंदर के सारे शौट्स चेन्ने के AVM स्टूडियो में एक सेट पर शूट किया गये थे सामरी की गुफा के शॉट्स मुंबई के महभूब स्टूडियो में गुफा का सेट बनाके शूट किया था सामरी को दफनाने के शॉट्स मुंबई के SL स्टूडियो में आउटडोर लोकेशन के है ये गाना लड़की कैसे पटाई जाती है, मुंबई के होटल होराइजन के वेव डिस्को थेक में शूट हुआ था, अंजु का एक घर मुंबई के चांदीवली स्टूडियो के एक घर में शूट हुआ था, अंजु और संदीक के शॉट्स चेनने के वाहनी स्टूडियो के है इस गाने की शूटिंग चेनने के प्रसाद स्टूडियो, मुंबई के एसल स्टूडियो और मुंबई के अकसा बीच पर तीन लोकेशन पर हुई थी रामसेज अपनी फिल्मों की ज़्यातर शूटिंग मुंबई के ट्रॉम्बे इलाके के एसल स्टूडियो में गरते थे प्रसाद नुम्बई के एसल स्टूडियो में हुई थी यह पुलिस टेशन के सीन मुंबई के फिल्मिस्तान स्टूडियो के हैं यह सीन मुंबई में जूहू के नागी विला में शूट हुआ था इन चेसिंग और फाइटिंग सीन की शूटिंग फिल्म सिटी के रोड पर हुई थी तकलिफ चंत को मारने के शॉट्स मुंबई के एससिल स्टूडियो में हवेली की लोकेशन के बाहर के हैं दोस्तों आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं इसके लिए धन्यवाद आगे मैं और एक्साइटिंग वीडियो लाने वाला हूँ तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ बाएं टेक केर हमारा चैनल लाइफ इस फिल्मी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें